कि अच्ट की अच्ट कि अच्ट को से किया यूज दोक्ट करेंग जो इस तोपिक इस एप्लिकेशन आप लेंद होते हैं प्योर स्टेट में याणि कि आपने उनका अगर कमपाउंड नहीं बनाया है तो as such they are not very much useful, उनकी कोई ज़्यादा applications नहीं होती, लेकिन जो उनकी compounds है, they are very much useful, सबसे पहला जो उनकी important application है, वो है miss metals, miss metals क्या होता है, यह cerium इसमे 50%, lanthanum 25%, neodymium 15% और इसके अलावा 10% में अलग-अलग metals होते हैं, जैसे presodiamium, iron, magnesium, calcium हम अलग-अलग metals लेकि अलग-अप्लिकेशन्स डिसाइड करते हैं, cerium क्या बता है, scavengers of oxygen, जहां हमें oxygen हटानी है, जैसे vacuum tube है, इसमें से हमें oxygen को पूरा खीचना है, vacuum बनाना है, तो हम इसके बीच में क्या रग देते है, cerium, जो की cerium oxide बना के vacuum बना देता है, और oxygen को हटा देता है, बिल्कुर, 3% miss metal, यालि कि यह जो metal बना, इसका 3% ले, प्लस हमें oxygen मिला है, तो हमें क्या मिलते है, jet engines के spark plugs मिलते हैं, जितने भी हमारे जहां पे भी कहीं spark करनी है, या जहां पे जैसे lighter है, lighter में जहां से flame निकलती है बहार, तो उसका जो metal होता है, वहां पे क्या होना चाहिए, काफी high melting point बाला होना चाहिए, तो वहां हम क्या देखते है मिश मेटल्स को कामने लाते हैं, जैसे flame throwing tank, जहां पे भी flame बाहर निकल ले हैं, तो उसके mouth के उपर हम मिश मेटल को कामने लाते हैं, लैंधिनम oxides जो लैंधिनोड्स के oxides ये glass की polishing के काम में भी आते हैं, और जिसमें से neodymium और presodymium की oxides हैं, ये जो goggles बनते हैं, specially blowers होते है जो welding का काम करते हैं और एक dark color का बड़ा सा glass का goggle लगाते हैं, वो क्या होता है, इसके अंदर हम neodymium और presodymium oxide ही मिलाते हैं, उससे क्या होता है कि वो जो harmful radiation हैं, उनको आँख तक नहीं जाने देते हैं, बरकि वो goggles में ही उसको रोक लेते हैं, cerium salts जो है, they are used as a catalyst in dyeing cotton, cotton को जहां dye किया जाता है, वहां पिदी हम इसको काम में लाते हैं, इसके अलावा मैंने plus minus कि लिखा, इसका मतलब hydrogenation and dehydrogenation, plus मतलब hydrogenation, minus मतलब dehydrogenation, reaction में, oxidation reaction में, और petroleum industry में जहां cracking करते हैं, हुआ catalyst की करेंदी हम lengthenoids को काम में लाते हैं, इसके अलावा lengthenoids की salts हैं, वो magnetic and electronic devices में काम में आते हैं, क्योंकि इसमें कुछ बहुत जगा paramagnetic होते हैं, कुछ dire magnetic होते हैं, तो as per the requirement हम इनको काम में लाते हैं, इसके अलावा एक इनकी बहुत important application होती हैं, lasers को बनाने में, जो इतने भी lasers हैं, उसमें हम क्या करते हैं, नियो डाइनियम oxide को selenium oxy chloride में dissolve करके, फिर हम lasers बनाते हैं, इसके अलावा इसके एक और property हैं, वो क्या है, कि हम cerium और magnesium को mix करके, हम बनाते हैं, flash light का powder, जो यह flash lights होती हैं, उसमें जो powder use होता है, वो कौन सा हो होता है, cerium and magnesium, इसके अलावा इसकी एक और application होती है, उसमें हम क्या करते हैं, gadolinium sulfate लेते हैं, इसको हम use करते हैं, जहां हमें low temperature produce करना है, यानि कि हम कहीं पे temperature कम करना चाहते हैं, तो वहाँ पे हम क्या काम मेनाते हैं, gadolinium sulfate, तो यह थी lengthenoids की कुछ applications, Thank you.